अमीर सास गरीब बहू की कहानी। रेखा जी अभी अभी अपने पति मुकुल जी के लिए कॉफ़ी बनाकर किचन से निकली ही थी कि सामने से लता को आते देख उनके पारा चढ़ गया। रेखा जी, अब सारा काम ही हमें करना है तो तुम्हारा क्या काम है? यह तुम्हें पता नहीं है क्या हमें सुबह उठते ही कॉफ़ी पीने की आदत है। लता, माँ जी आ रही थी लेकिन रवि को जल्दी ऑफिस जाना था, उनके कपड़े प्रेस करने में टाइम लग गया। रेखा जी, बस हर बात की बहाना पहले से ही तैयार रहता है। लता की शादी करके आए अभी केवल चार महीने ही हुए थे। यहाँ आकर उसे जैसे लगने लगा था कि किसी जेल में आ गई है। उसे कहीं जाना ही तो परमिशन लेना पड़ती थी। कोई गलती हो जाए तो पनिशमेंट मिलता था। सास ससुर और पति तीनों ही एक ही सुर में उसका विरोध करते थे। कभी कभी तो मन करता था कि यहाँ से भागकर अपने पापा के घर चली जाए, लेकिन पापा हार्ट पेशेंट थे। यह सब उन्हें पता लग गया तो जाने क्या अनर्थ हो जाएगा। यह सोचकर सब बर्दाश्त करती रहती थी। लता ने जल्दी जल्दी सबके लिए नाश्ता बनाया। उसके बाद रवि को टिफिन पैक कर दी कर दे रही थी। तभी रवि ने आवाज़ दी, लता क्या कर रही हो? इतना टाइम में नहीं है मेरे पास, कार चलाकर नहीं जाना है। मेट्रो में कितना समय लगता है तुम्हें पता है ना? ज़रा सा लेट पहुंचूंगा तो ऑफिस में से सुनना पड़ेगा। रवि के एक एक बात इस बात की ओर इशारा था कि तुम्हारा पिता उसको कार नहीं दिए थे, लेकिन वह सब सुन लेती है। पिता कैसे पिता को कैसे बताए कि उनके जीवन साथी चुना था वह पैसा की लालची है। एक दिन शाम को रवि घर आया था तो वह अपने पापा के बात कर रहा था, अब मुझे नौकरी नहीं करनी, अब पूरा आपके पुराने दोस्त शर्मा जी का मोटर बनाने चाहता हूँ, उनके सप्लाई शुरू करूँगा। पापा, लेकिन बेटा उसके लिए तो कम से कम दस लाख रुपया चाहिए होंगे, वह कहाँ से आएंगे? रवि, वही सोच रहा हूँ। तभी लता चाय लेकर बाहर आती है। रवि, लता तुम अपने पापा से कुछ पैसे उधार ले सकती हो क्या? लता का सब्र का जवाब दे चुका होता है। रोज रोज के ताने दुखी होकर उसने जवाब दिया, लता, रवि मेरे पापा के भरोसे मत रहना, उन्हें मेरी शादी करके अपना फ़र्ज पूरा कर दिया। अगर आपको नौकरी करने में दिक्कत है तो मुझे जॉब करने दो, दोनों मिलकर कमाएंगे। यह सुनकर रवि का पारा चढ़ गया। क्या बकवास कर रही हो?
ज़्यादा जुबान चलने लगी है। लता, रवि मैं बहुत बर्दाश्त करती हूँ कर चुकी हूँ, इसलिए मैं जॉब करने का फैसला किया हूँ। रवि, नहीं, मेरे घर में यह सब नहीं होगा। तुम्हारे जॉब करने हैं तो अपने घर चली जाओ। लता, मुझे पता था आप यही कहेंगे। मैंने वकील से बात कर ली है, मैं जल्दी ही तलाक ले लूँगी। यह सुनकर रवि और उसके पिता का हाथ पाँव फूल गया। तभी रेखा जी वहाँ आ गई। रेखा जी, देख लिया बहू को सिर पर चढ़ाने का नतीजा, निकाल दे इसको घर से बाहर। लता, ठीक है, मैं पुलिस को फ़ोन कर देती हूँ। आप मेरा सारा सामान दहेज वापस कर दीजिएगा। साथ ही हर महीने का अपने पति की कमाई का आधा हिस्सा मैं कोर्ट से ले लूँगी। इस इस मकान का भी मेरा हिस्सा आधा मकान नाम कर दीजिएगा। रेखा, सुनने के यह क्या कर रही है। मुकुल, बेटे ऐसी बात क्यों कर रही है? आज के बाद तुम्हारे कोई कुछ नहीं करेगा। अपने कमरे में अपने कमरे में जा। लता, नहीं पापा जी, बहुत बर्दाश्त कर चुकी हूँ मैं, अब मुझसे नहीं होगा। दिन भर ताने। आप लोग इतने लालची होंगे मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था। रेखा, इसके बाप को फ़ोन करके बुलाइए, इसके मुँह लगने से अच्छा है डायरेक्ट बात करते हैं। लता, माँ जी मेरे पिता का हार्ट पेशेंट है, अगर इस बात सुनकर कुछ होता है तो इनके जिम्मेदार आप लोग होंगे। रवि, तुम्हारा क्या होगा? आज से पहले तो कभी भी ऐसी बात नहीं की। लता, आज तक अपनी मम्मी पापा की हर ताने की बर्दाश्त कर रही थी। लाख रुपए मेरे पापा ने शादी में खर्च किए, आपको कार चाहिए, बिजनेस करने के लिए पैसा चाहिए। लता उसके समय अपना सामान पैक कर किया और घर छोड़कर जाने से पहले अपनी पत, अपने सास ससुर और पति तीनों की कह कर लता, मेरे पापा को आपने बहुत बत, कुछ बताया तो आपके अरेस्ट करवा दूंगी, तलाक का नोटिस मिल जाएगा, चुपचाप साइन कर देना। लता वहाँ से निकल कर अपनी ही एक सहेली के फ्लैट में पहुँच गई। एक दिन पहले उसने उसे हक के साथ अपना आत्मसम्मान बचाने के लिए समझाया था। लता कोमल को। लता, कोमल आ तो गई हूँ, लेकिन अब आगे क्या होगा? कोमल, चिंता मत कर, मैंने बात कर ली है, मेरे ऑफिस में जगह खाली है, कल से तुम जॉब करोगी और मेरे साथ रहोगी। एक महीने तक जॉब करने के बाद लता एक दिन अपने घर जाती है और पिताजी के सारी बात बताती है। उसके बाद सुनकर उसके पिता कहते हैं।
पिता, बेटे बेटा मुझे तुम क्यों नहीं बताया? लता, पापा मेरे आपने मेरे लिए बहुत कुछ किया है, अब मैं आपको परेशान करना नहीं चाहती थी। पिता, बेटी मैं इतना कमज़ोर नहीं हूँ, तुम चिंता मत करो, घर आजा। लता, नहीं पापा, मुझे कुछ समय दीजिए, मैं पैरों पर खड़ा होने दीजिए, अपने एक पहचान बनाने दीजिए। कुछ ही महीने केस चलने के बाद रवि को तलाक का हो गया। रवि को पूछा दहेज में तीस लाख रुपए देने पड़े, साथ ही हर महीने अपनी सैलरी का एक हिस्सा कोर्ट में जमा करवाता था। Thank you for watching.